हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे class 12 की एक पोम जिसका नाम है my mother at sixty six, जिसको कमला दास जी ने लिखा था। कमला दास जी 1934 में पैदा हुई थी और 2009 में इनकी डेथ हो गई थी। इनका जन्म मालाबार में हुआ था, जो केरला में है। वो इंडिया की काफ़ी जानी मानी पोइटस थी। उन्होंने इंग्लिश में नॉवेल्स और शॉर्ट स्टोरीज़ लिखी थी और मलयालम में इन्होंने अपना पेन नेम का इस्तेमाल किया था माधवी कुट्टी, जिसके अंतर्गत उन्होंने काफ़ी सारे नॉवेल्स एंड शॉर्ट स्टोरीज लिखी थी। ये काफ़ी सेंसिटिव राइटर थी। इन्होंने ह्यूमन रिलेशनशिप की जो कॉम्प्लेक्स बारीकियां जो होती हैं उसको लिरिकल ईडियम के माध्यम से प्रस्तुत किया था, जिसमें से my mother at sixty six poem भी शामिल है। तो आइए इस पोएम को शुरुआत करने से पहले एक थॉट है। बुढ़ापा एक नेचुरल प्रोसेस है जो हम सब पर आता है, मगर क्या कभी आपने सोचा है कि आपके जो बूढ़े माँ बाप हैं आपसे क्या उम्मीद करते हैं? Think of it. तो आइए पोम कुछ इस तरह है। मैं ड्राइविंग करती हुई अपने पेरेंट्स के घर से कोचिंग जा रही थी और वो दिन था फ्राइडे, लास्ट फ्राइडे मॉर्निंग की बात है। मेरी माँ मेरे बगल में थी और नींद के झोंके ले रही थी। उनका मुंह खुला हुआ था और फेस जो था ऐसा लग रहा था face ashen like that of a corpse. उनका चेहरा के अंदर कोई लाइफ नहीं दिख रही थी, कोई चमक नहीं थी। वो ऐसी दिख रही थी जैसे डेड बॉडी हो। मुझे बड़े दर्द के साथ ये एहसास था कि मेरी माँ बूढ़ी हैं, उतनी बूढ़ी जितनी वो दिखती हैं। तभी मैंने उन विचारों को हटा दिया और मैं बाहर की ओर, कार की खिड़की से बाहर की ओर देखने लगी और मैंने देखा मानो कि जो यंग ट्रीज़ हैं, फॉर स्प्रिंटिंग जो वर्ड यूज़ हुआ है उसका मतलब है कि वो मेरे साथ रेस लगा रहे थे छोटी-छोटी, और बच्चे अपने अपने घरों से बाहर निकलकर मस्ती कर रहे थे। तो यहाँ पर मैं देख रही थी कि मेरी माँ जो एक लाइफलेस बॉडी जैसी लग रही हैं, वहीं बच्चे एकदम यंग और एनर्जेटिक, फुल ऑफ लाइफ दिख रहे थे। हम एयरपोर्ट पर पहुंचते हैं। सिक्योरिटी चेक के बाद मैं अपनी माँ से थोड़ा दूरी पर खड़ी हुई थी और अपनी माँ को फिर से देख रही थी। मैंने देखा कि वो वैन पेल, बीमार सी थकी हुई थी। जैसे अगर देखा जाए तो जाड़ों में जब चांद जो दिखता है, चांद, तो वो कोहरा होने की वजह से, फॉग के होने की वजह से वो धुंधला दिखता है। वैसे ही मेरी माँ थकी और बीमार दिख रही थी। यहाँ पे राइटर कंपेयर कर रहा है अपनी मदर को जाड़े के विंटर मून के साथ।
हम अक्सर देख आ, मैं महसूस कर रही थी कि उनके दर्द को कि वो बूढ़ी हो चुकी हैं। Felt that old familiar ache means emotional pain था मुझे और मैं इस चीज़ से बचपन से ही डर रही थी। मगर मैं और क्या कहती इसके सिवाय कि सी you soon अम्मा, जल्द मिलेंगे अम्मा। और मैं मुस्कुराई और मुस्कुराई और मुस्कुराई।